क्या आप भी छोटी-छोटी बिमार्यों से तुरंत निजात पाने के लिए दवाईयों का प्रयोग करते हो? अगर हां, तो देखें कि ये आपको भविश्य में कैसे लाई-लाज बना देंगी? एक महीना हो गया, बुखार है कि उतरने का नाम ही नहीं ले रहा वज़ा ये है कि खासी जुकाम और गला खराब जैसी साधारन विमारियों में राम बान मानी जाने वादी एंटीबाइटिक दवाएं भी अब बेअसर हो रही है ये दावा कोई और नहीं, बलके दिल्ली के गंगाराम अस्पताल के डॉक्टर कर रहे हैं गंगाराम अस्पताल में नवंबर 2014 से दिसंबर 2015 के बीच आई-सीउ में भरती 234 मरीजों पर रिसर्च की गई नतीजों के मुताबिक 70 फीसदी मरीजों पर एंटीबाइटिक दवाओं ने असर नहीं किया यानि गंभीर हालत में अस्पताल पहुँच रहे मरीजों की जान पर खत्रा बढ़ रहा है क्यूंकि एंटीबाइटिक दवाएं अपना असर खो रही है विश्व स्वास्त संगठन के मुताबिक हर भारतीय साल में औसतन 11 बार एंटीबाइटिक दवाएं खाता है समस्या यह है कि लगातार एंटीबाइटिक दवाएं लेने से शरीर में हानी कारग बैक्तीरिया में अब इन दवाओं से प्रतिरोधक शमता विक्सत हो रही है इसी वजह से भारत में 75 फीसदी बीमारियों में डॉक्तरों को औसतन से भी ज्यादा एंटीबाइटिक दवाएं देनी पड़ रही है बिना जरूरत अगर एंटीबाइटिक दवाओं को खाया जाए तो मरीज का इलाज करना नामुम्किन हो सकता है साधारन खांसी और बुखार जैसे मर्ज भी ला इलाज होने का खत्रा बना हुआ है अब डरने की कोई बात नहीं क्योंकि आपको इन बिमारियों से बचाने के लिए ग्रीन प्लैनेट लाया है जीपी तुलसी तुलसी को इसके महान गुणों के कारण सर्वशेष्ट स्थान दिया गया है हजारों वर्षों से इसका औशिदी के रूप में प्रियोग किया जा रहा है आयूरवेद में इसको संजीवनी बूटी के समान माना जाता है तुलसी के कई लाब होते हैं जैसे ग्रीन प्लैनेट द्वारा बनाई गई जीबी तुलसी में जिससे यह आपको कई प्रकार की बिमारियों से दूर रखने में मदद करती है जैसे स्वाइन फ्लू, डिंगू, बुखार, खांसी, जुकाम, जोडों का दर्थ, पत्थरी, मोटापा, ब्लट प्रेशर, शूगर, गठिया, बवासीर, पाईरिया, अलसर, ठकान, उल्टी, हिचकी, पेट के रोग, वसरदर्थ इत्यादी जीपी तुलसी का प्रेयोग, दो बूंद किसी भी पैपदार्थ में मिलाकर कर सकते हैं अगर बिमार्यों से निजात है पाना, तो जीपी का तुलसी ही अपनाना अपना